जय हिंद, स्वागत है आप सबके अपने YouTube channel Ranker study centre में। तो दोस्तों मैं हूं प्रदीप। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को ऑब्जेक्टिव टाइप से बनाने के लिए बेहतरीन इस वीडियो में समझिए कि एकदम खांटी ट्रिक आपको सिखाने वाले हैं। देखिए, यानी इस प्रकार के क्वेश्चंस को बनाने के लिए पहले ट्रिक सिखला दिए हैं, लेकिन ऑप्शन केवल क्वेश्चंस को देखिएगा, ऑप्शन इसका किस तरह टिक कीजिएगा, यानी क्वेश्चंस को देखते ही उसका आंसर आप बतला दीजिएगा। वह ट्रिक इस वीडियो में अभी आपको सिखाने वाले हैं। देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चंस है, यानी ये सांप जैसन है तो ये समाकलन है, ठीक है, यानी समाकलन का चिन्ह है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है कि साइन क्यू एक्स इंटू और कॉस एक्स डी एक्स का मान आपको बताना है, यानी इसका integration करना है, यानी समाकलन करना है। देखिए अब पहले आप लोगों को क्या ट्रिक सिखाए थे कि देखिएगा ये ये याद रखिएगा, ये सांप सांप इसी तरह ना रहता है, तो ये इस तरह है, तो देखिए ये सांप जैसन है तो सौ से ही होता है सांप, और सौ से ही होता है समाकलन, तो ये समाकलन के चिन्ह रहेगा, यहाँ पे जो भी फलन रहेगा, यानी ये क्वेश्चन समाकलन का हुआ, ठीक है। और बिल्कुल ये आपको बुझा गया ना। तो देखिए समाकलन के क्वेश्चंस रहेगा, लेकिन आपको अवकलन देखना है, ठीक है, किसी ना किसी एक फंक्शन का अवकलन दिया रहेगा। जैसे कि देखिए यहाँ पे डी साइन एक्स भागा डी एक्स का अवकलन कितना होता है, कॉस एक्स होता है ना, कॉस एक्स होता है ना। तो हम अभी आपको क्या बोले हैं, समाकलन के क्वेश्चंस रहेगा, लेकिन अवकलन आपको खोजना है, यानी यहाँ पे जो भी मान रहेगा ना उसमें आप देखिएगा किसी ना किसी एक फलन का यानी फंक्शन का अवकलन दिया रहेगा। जैसे कि देखिए केवल ये साइन थ्री, यहाँ पे देखिए केवल साइन एक्स को आप देखिए, ये जो तीन है ना पावर में, इसको मत देखिए, केवल यहाँ पे जो भी मान रहेगा ना, यानी साइन का अवकलन कितना होता है, कॉस एक्स होता है, डी साइन एक्स भागा डी एक्स का अवकलन कितना होता है, कॉस एक्स होता है, यानी ये सूत्र है। तो देखिएगा किसी ना किसी एक फलन का यानी फंक्शन का अवकलन दिया रहेगा, ठीक है। तो साइन एक्स का अवकलन यहाँ पे दिया गया है, कॉस एक्स दिया गया है, ठीक है। तो जो दिया रहेगा, जिसका आप पहले आपको यही ना ट्रिक सिखाए थे, यानी अभी अभी चैनल पे नया आए हैं तो ट्रिक ये सीख लीजिए, ठीक है। अभी आपको ऑप्शन देखकर इसका आंसर, यानी क्वेश्चंस को देखिएगा, ऑप्शन देखकर इसका आंसर बतला दीजिएगा कि कौन इसका आंसर होगा, बताने वाले हैं ये ट्रिक, अभी आप बने रहिए। यानी पहले आप लोगों को क्या ट्रिक सिखाए थे कि किसी ना किसी एक फलन का अवकलन दिया रहेगा। अभी अभी इस चैनल पर आए हैं तो आराम से बैठ के इस वीडियो को देख लीजिए, आप भी ट्रिक सीख जाइएगा बेहतरीन। देखिए किसी ना किसी एक फलन का अवकलन दिया रहेगा। तो यहाँ पे साइन थ्री एक्स, यहाँ पे ये थ्री जो है ना इसको आप मत लीजिए, जो क्यू है ना ये तीन को नहीं, केवल ये साइन का अवकलन कितना होता है कॉस एक्स होता है। तो इसको करने पे, इस फलन को करने पे ये आ रहा है, ठीक है। तो ये जो साइन है ना इसको मान लिया जाता है, कोई भी चीज मान लीजिए यहाँ पे टी पी सी क्यू कुछ भी मान लिया जाता है, ठीक है। तो हम ये साइन एक्स को केवल हम मान लेते हैं टी, और जो निकल के आता है ना उसको, और यहाँ पे डी एक्स होता है ना इसको यहाँ पे डी, यहाँ पे जो माने हैं ना यहाँ पे टी, और वही चीज हम मान लिया जाता है, ठीक है। यानी ये ट्रिक पहले आपको सिखा दिया है, अभी भी आपको नहीं बुझाया तो अभी आपको फिर एक बार और समझाना चाहते हैं। देखिए इस प्रकार का जब भी आपको क्वेश्चंस मिलेगा ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में मेरे भाई एक क्वेश्चंस जरूर पूछा जाएगा इस साल। देखिए किसी ना किसी फलन का देखिएगा अवकलन दिया रहेगा, तो साइन एक्स का अवकलन कॉस एक्स होता है, तो जिसका दिया रहेगा इसका ना यहाँ पे ये दिया गया है, तो पहले जो रहेगा जो फलन का आप कर रहे हैं इसको कोई ना कोई चीज आप मान लीजिएगा, मान लीजिएगा, ठीक है। मान लीजिए कि हम यहाँ पे इसे पी मान लिए साइन एक्स को, और जो निकल के आएगा ना इससे, और ये dx जो रहेगा ना ये पूरा को यहाँ पे d है ना, और यहाँ पे जो रहेगा उसको मान लीजिएगा यहाँ पे dp मान लीजिएगा, ठीक है। यानी ये सबको dp मान लीजिएगा। मानने के बाद यहाँ पे देखिए और साइन, यहाँ पे देखिए ये साइन को ना हम p मान लिए हैं, साइन x को ना हम p माने हैं तो ये p हो जाएगा, लेकिन साइन x को ना हम p केवल माने हैं, ये थ्री जो है यहाँ पे ये थ्री तो रहबे करेगा, रहेगा ना, और ये सब को हम cos x dx को हम क्या माने हैं d आप p मान लिए हैं, ठीक है। तो dp हो गया। तो अब देखिए ये सूत्र आप जानते हैं ना इंटीग्रेशन का कि x के power n into D x का सूत्र क्या होता है, यही ना होता है कि x इसमें एक को जोड़ देते हैं और उसी से नीचे हम लोग भाग दे देते हैं, एक सी या के कोनो एक कांस्टेंट लगा देते हैं, ठीक है। तो अभी कांस्टेंट आप मत लगाइए, ठीक है। यही ना सूत्र होता है, जैसे कि देखिए पी के पावर थ्री है तो x के पावर एन डी एक्स का सूत्र होता है कि x एन प्लस वन उसी से ऊपर जो रहेगा ना उसी से नीचे हम लोग भाग दे देते हैं, कांस्टेंट सी या के कोनो लगा देते हैं, ठीक है। तो देखिए वही सूत्र पर, यही सूत्र पर यहाँ पे यह है ना, तो ये सूत्र देखिए क्या करेंगे, p जैसे रहेगा वैसे रख देंगे, ये एक एक्स एन प्लस वन जो एन का मान तीन है तो इसमें एगो जोड़ देंगे और उसी से नीचे भाग दे देंगे, दे देंगे, ठीक है। यही ना होता है। अब एगो सी या के कोनो कांस्टेंट लगा दिया जाता है। तो देखिए ये हो गया। तो अब देखिए साइन एक्स को ना हम पी माने थे तो p के स्थान पे साइन एक्स को रख लेते हैं, p के स्थान पे साइन एक्स को यहाँ पे साइन एक्स को p के स्थान पे यहाँ पे रख लिए साइन एक्स, आ एक्स ये फोर है ना तो यहाँ पे फोर इस तरह हम दे देते हैं, और नीचे क्या है चार है तो चार एगो सी या एगो के कोनो क्वेश्चन जोड़ दिया, इसका आंसर निकल के आ गया। देखिए बनाने में लॉन्ग तरीका से बनता लेकिन बेहतरीन और तरीका आपको बतला दिया ना, ये पहले ट्रिक आपको बतला दिए हैं, ठीक है। और फिर कैसे आप क्वेश्चंस के ऑप्शन देखकर इसका आंसर आप बतलाइएगा, ये आपको बतलाते हैं। ये बात आपको नहीं बुझाया क्या? फिर से एक बार रिपीट कर दे क्या, चलिए कर देते हैं। देखिए किसी ना किसी क्वेश्चंस को देखिएगा, किसी ना किसी एक फलन का यानी फंक्शन का अवकलन दिया रहेगा, तो जिसका दिया रहेगा उसको कोई किस कोई भी मान लीजिए, कुछ भी मान लीजिएगा, A B C D Ram Shyam Pradeep कुछ भी मान लीजिएगा, ठीक है। मान लीजिए कि इसे हम मान लिए यहाँ पे पी, अब जो निकल के आया है ना जिसका अवकलन इसे किए हैं तो ये आया है ये से, और dx जो रहेगा ना इसे, आप यहाँ पे जो p मानिएगा तो उसके साथ में d के साथ में वही मानवा यानी dp मान लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे t मानिएगा तो यहाँ पे dt मान लीजिएगा, यहाँ पे प्रदीप मानिएगा तो यहाँ पे d प्रदीप मान लीजिएगा, ठीक है। मानने के बाद देखिए फिर integration का चिन्ह यानी साइन एक्स को ना हम p माने हैं तो यहाँ पे p रख लिए, लेकिन ये साइन के पावर में यहाँ पे थ्री है ना तो ये p के यानी साइन एक्स को ना हम p माने हैं तो यहाँ पे तीन हो जाएगा, और ये इस सब को हम मान क्या लिए हैं डी पी, तो यहाँ पे डी पी हो गया, और p के पावर तीन आ गया यानी थ्री आ गया। तो इसका सूत्र integration का ये सूत्र होता है कि x के पावर n dx का सूत्र क्या होता है, x n प्लस वन बटा n प्लस वन, यही ना सूत्र होता है। तो यही सूत्र का यूज यहाँ पे हम किए हैं। तो p हो गया यानी n प्लस वन, तो n का मान तीन है, तीन में एगो जोड़िएगा तो चार हो जाएगा, और उसी से नीचे फिर तीन में एगो जोड़िएगा तो चार, उसी से नीचे हम लोग भाग दे दिए, एगो सी एक के एगो कांस्टेंट जोड़ दिए। और p को देखिए साइन एक्स को ना हम p माने थे यहाँ पे, तो साइन एक्स को हम p माने थे तो p के स्थान पे साइन एक्स को हम रख सकते हैं, तो ये p के स्थान पे साइन एक्स हम रख दिए, और इसके पावर में फोर है तो यहाँ पे ये फोर हो जाएगा, एगो नीचे उसी से यहाँ पे नीचे जो फोर है ये फोर हो जाएगा, एगो सी एगो के कांस्टेंट जोड़ दिया जाता है, यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे आपको ट्रिक यानी ये भी ट्रिक है बेहतरीन, पहले ये ट्रिक आपको सिखा दिए हैं। अब इस क्वेश्चंस को ऑप्शन देखकर आप किस तरह बनाइएगा अब आपको बतलाते हैं, यानी इस टाइप का बहुत सारा क्वेश्चंस आपको अभी आपको कराने वाले हैं, खुद देखिएगा इसका आंसर आप आप बतलाइएगा। देखिए जैसे कि देखिए हम क्या किए हैं कि यहाँ पे साइन जिसका अवकलन यहाँ पे ये को ऑप्शन आंसर को देखिए और यहाँ पे इस क्वेश्चंस को देखिए, यानी इसका अवकलन यहाँ पे दिया गया था तो इतना हो गया, लेकिन यहाँ पे देखिए साइन इसका ना अवकलन यहाँ पे दिया गया है तो साइन थ्री साइन के पावर थ्री एक्स यहाँ पे है, ठीक है। और ऑप्शन में देखिएगा यानी आंसर हमारा निकल के आया है, यही मान रह जाएगा, इसमें एगो जोड़ दिए हैं उसी से भाग दे दिए हैं, इसका आंसर निकल के और चल आया है, ठीक है। तो अब ये दूसरा का ट्रिक क्या कहता है कि क्वेश्चंस को केवल देखिए, sine three x into cos x है ना, तो हम एक काम करते हैं, यानी इस तरह अब ये तो बनाने के लिए हुआ, ये भी बेहतरीन तरीका है। अभी जो बता रहे हैं ना क्वेश्चंस को देखकर इसका आंसर बतलाइएगा। देखिए किस तरह बतलाइएगा, जैसे कि इसका अवकलन यानी ये जो जो भी यहाँ पे अवकलन रहेगा, यानी इसको ना किए हैं तो ये आ रहा है, यानी इसका सूत्र ये है, इसका अवकलन किए हैं तो ये आया है, तो इसको आप जो भी यहाँ पे रहेगा इसको जैसे रहेगा और वैसे यहाँ पे लिख लीजिएगा। साइन एक्स है तो साइन एक्स है, एक गो पावर में ये तीन गो है ना, तो इसमें एक गो जोड़ दीजिएगा और उसी से नीचे भाग दे दीजिएगा, यही इसका आंसर निकल के चलेगा। ये हुआ प्रूफ करने का तरीका, यानी आंसर इस तरह आप लिखिएगा। अभी बात आपको नहीं बुझाया होगा इस क्वेश्चन से, तो अभी इस क्वेश्चन से आपको बुझाएगा। देखिए यहाँ पे दूसरा का क्वेश्चन आप देखिए, यानी किस तरह बनाइएगा, इसे मिटका देते हैं। देखिए थोड़ा सा भाई समय ले ले रहे हैं, ठीक है, यानी आपको पूरा समझ में आ जाए इसलिए थोड़ा सा ये समय लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये जो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है ना यहाँ पे कि ten ten x into sec square x d x है, ठीक है। तो देखिए अभी हम आपको क्या बताए हैं, पहले आपको क्या ट्रिक सिखाए थे कि किसी ना किसी एक फलन का अवकलन दिया रहेगा, इसका अवकलन क्या होता है, टेन एक्स का अवकलन क्या होता है, तो अब इसको मान लेना है आपको टी, और जो आएगा ये सब को मान लीजिएगा डी और टी, यहाँ पे जो मानिएगा डी के साथ वही मान मान लीजिएगा। अब इसमें इस तरह पुट कीजिएगा, ये टेन के टेन एक्स को ना हम टी माने हैं तो यहाँ पे टी मान लीजिए, ये सब को ना ये सब को हम मान लिए डी टी, तो ये डी टी हो गया, ठीक है। तो अब ये सूत्र आपको लिखे हैं, जैसे कि एक जोड़ देना है उसी से नीचे भाग दे, दे देना है, तो इसमें एक जोड़ दीजिए उसी से नीचे और भाग दे दीजिए। दो में यहाँ पे कुछ नहीं है तो एक छुपा हुआ है ना, तो एक में एक जोड़िएगा तो दो हुआ उसी से नीचे और दो से भाग दे दीजिएगा, एगो सी या के एगो कांस्टेंट जोड़ दीजिएगा, यही ना हो जाएगा, यानी सी जोड़ दीजिएगा तो बस यही इसका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे टी को टेन एक्स को ना टी माने हैं तो टी के स्थान पे यहाँ पे टेन एक्स को यहाँ पे रख लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा टेन स्क्वायर एक्स आ भागा यहाँ पे दो, एगो सी या एगो के एगो कोई भी कांस्टेंट आ जोड़ दिया जाता है, ठीक है। ये हुआ बनाने का तरीका, लेकिन डायरेक्ट आप किस तरह बनाइएगा देखिए आपको बतलाते हैं। यानी इसका अवकलन किया है तो ये आया है, ठीक है, यही ना आया है, तो इसमें ये जो टेन है ना, टेन एक्स है ना, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे कुछ नहीं छुपा हुआ है तो एक छुपा हुआ है ना मेरे भाई, कुछ नहीं छुपा हुआ है तो एक छुपा हुआ है ना, तो देखिए इसमें एगो जोड़ दीजिएगा, उसी से नीचे भाग दे दीजिएगा। यहाँ पे कुछ नहीं है तो एक छुपा हुआ है ना, तो इसमें एगो जोड़ दीजिए यानी दो हो जाएगा, और उसी से नीचे भाग दे दीजिएगा, एगो सी या एगो के कोई भी कांस्टेंट जोड़ दीजिएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। देखिए इस तरह हम लोग बनाए तो उतना ही आंसर यहाँ पे निकल के आया, इस तरह हम लोग बनाए तो उतना ही आंसर निकल के आया, ठीक है। कहने का मतलब मेरा ये है ना कि किस कोई भी फलन का अवकलन दिया रहेगा, ठीक है, तो इस तरह तो मान के आप बना सकते हैं, लेकिन दूसरा का तरीका क्या है, क्वेश्चंस को ऑप्शन देख के किस तरह बनाइएगा। इसका अवकलन यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, तो यहाँ पे दिया गया है तो इसमें इसको उठाइएगा, लिख लीजिएगा, इसके पावर में एगो जोड़ दीजिएगा, उसी से नीचे भाग दे दीजिएगा। जैसे कि देखिए अभी यहाँ पे इसी क्वेश्चंस को हम यहाँ पे अगर हम इस तरह लिखना चाहते हैं तो आप इसका आंसर बतलाइएगा। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे टेन के पावर यहाँ पे थ्री एक्स और यहाँ पे सेक स्क्वायर एक्स, ये शायद अभी क्वेश्चंस दिए थे ना, तो यहाँ पे इसे मान लीजिए कि यहाँ पे चार हो, इसका आंसर आप बताइए। देखिए टेन का अवकलन कितना होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है, ठीक है। तो अब इसको मान लेना है, आप मेथड से बनाइएगा तो इसको मान लीजिए टी या इस सबको मान लीजिए डी टी, ठीक है, इस तरह बना लीजिएगा। दूसरा का तरीका क्या है डायरेक्ट बनाने का, यानी इसका ना अवकलन यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, तो इसके पावर में एगो जोड़ दीजिएगा, उसी से नीचे और भाग दे देना है, ठीक है। तो देखिए ये टेन को उसी तरह लिखिए, इसमें एगो जोड़ दीजिए, टेन में एगो जोड़िए यानी चार में एक जोड़िएगा तो पाँच हो जाएगा, तो यहाँ पे टेन यानी टेन के पावर पाँच एक्स हो जाएगा और पाँच से नीचे इस तरह भाग दे दीजिएगा, एगो सी या के कोई भी कांस्टेंट लगा दीजिएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। और बिल्कुल अब यह बात आपको क्लियर हुआ होगा, नहीं तो बनाना चाहते हैं तो मेथड से इस तरह बना लीजिए। इसका अवकलन यहाँ पे दिया गया है तो आप इसको कोई भी मान लीजिए, यहाँ पे हम टी मान लेते हैं और ये सबको हम डी टी मान लेते हैं, ठीक है, मान लिए तो अब ये इस तरह हो जाएगा ना, टेन के यहाँ पे केवल टेन एक्स को हम टी माने हैं तो यहाँ पे टी हो जाएगा, लेकिन ये जो पावर चार है ना तो ये चार हो जाएगा, ठीक है। ये सब को हम क्या माने हैं, और डी टी माने हैं ना यहाँ पे, तो ये डी टी हो जाएगा मेरे भाई। तो ये सूत्र क्या होता है, एक ऊपर जोड़ देते हैं उसी से नीचे भाग दे देते हैं, यही ना होता है। तो चार में एक जोड़िएगा तो ये पाँच हो जाएगा और नीचे भी पाँच से भाग दे दीजिएगा, एगो सी या एगो के, कोई भी कांस्टेंट यहाँ पे लगा सकते हैं, कोनो दिक्कत नहीं है। तो देखिए टेन एक्स को ना हम टी माने हैं तो यहाँ पे टी के स्थान पर टेन एक्स को यहाँ पे रख लीजिए, यहाँ पे टेन एक्स हो गया और इसके पावर में पाँच है तो पाँच हो जाएगा, इसी से नीचे हम लोग भाग दे देंगे, एगो सी या के कांस्टेंट लगा देंगे, यही इसका आंसर हो जाएगा। देखिए यानी इस तरह हम लोग डायरेक्ट बनाए तो इतना ही आंसर निकल के आया, इस तरह हम लोग बनाए तो इतना ही आंसर निकल के आया। बिल्कुल एक इस प्रकार के क्वेश्चंस अब आपसे बन जाएगा ऑप्शन देखकर। देखिएगा जो भी रहेगा उसमें एगो पावर जोड़ दीजिएगा, जो भी रहेगा जो भी मान रहे उसमें एगो जोड़ दीजिएगा, उसी से नीचे भाग दे दीजिएगा, ठीक है। और बिल्कुल इस टाइप के क्वेश्चन अब आप बना लीजिएगा, ठीक है। बोलिए, और देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा और घुमाया जाएगा तो किस तरह पूछा जाएगा अभी आपको बतलाने वाले हैं, ठीक है। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर से जरूर मेरे भाई आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेहतरीन बेहतरीन ट्रिक आप सबको सिखलाते हैं, जो ये नहीं कि आपके बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चंस इस टाइप का पूछवे नहीं किए, हम ट्रिक बतला रहे हैं बतला रहे हैं, ठीक है। इस प्रकार का कभी भी नहीं करते हैं, ठीक है। जो आपके बोर्ड एग्जाम में बार बार क्वेश्चंस पूछा गया है ना, वही सब क्वेश्चंस को बनाने के लिए बेहतरीन बेहतरीन ट्रिक आपको सिखाते हैं और उसी टाइप के क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है तो आप देखते ही उसका आंसर आप बतला दीजिएगा, ठीक है। बहुत कई सारे स्टूडेंट बतलाते हैं, ठीक है। पिछला साल के जो भी स्टूडेंट होंगे वो सभी क्वेश्चंस को देखकर आंसर आप बतला देते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए, अगर यही क्वेश्चन जीरो से पाई बटा दो रहे, ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, sine three theta into cos theta और डी थीटा रहे, तो इस क्वेश्चन को किस तरह बनाइएगा। देखिए हम अभी आपको क्या बोले हैं कि किसी ना किसी एक फलन का अवकलन दिया रहेगा, तो साइन थीटा का अवकलन यहाँ पे एक कुछ भी हो सकता है, तो साइन थीटा का यानी जैसे कि देखिए डी साइन थीटा अब भागा यहाँ पे डी थीटा रहे, इसका अवकलन कितना होगा, यानी इसका सूत्र क्या होता है, कॉस थीटा हो जाएगा ना। तो देखिए ये फलन का अवकलन यानी इसका सूत्र इतना यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, यानी साइन थीटा का अवकलन कॉस थीटा यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। जब दिया गया है तो इसको मान लीजिएगा टी, ये सबको मान लीजिएगा डी टी, इस तरह भी आप बना सकते हैं। दूसरा का तरीका क्या है, यानी इसका अवकलन यहाँ पे दिया गया है तो इसमें एक इस पावर में अगर जोड़ दीजिएगा उसी से नीचे भाग दे दीजिएगा। यहाँ पे देखिए साइन तीन में एक जोड़िएगा तो ये चार गो हो जाएगा, और चार से नीचे भी भाग, नीचे ही नीचे इसका भाग दे दीजिएगा, ऊपर जो लिखेगा उसी से नीचे भाग दे दीजिएगा। यहाँ पे सी या के दोनों में से कोई भी आप यहाँ पे एक कांस्टेंट लगा दीजिएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए मेरे भाई मेरे भाई मेरे भाई, लिमिट भी ना है यहाँ पे, हम ध्यान नहीं दे रहे हैं, ठीक है। ये तो हुआ, ठीक है, बनाने का ये प्रोसेस हो गया, यानी साइन के पावर थ्री यहाँ पे थीटा है तो ये इसको उठाइए, इसमें एगो जोड़ दीजिए, उसी से नीचे यहाँ पे भाग दे दीजिएगा, ठीक है। देने के बाद ये जो इसका लिमिट है ना, अगर ये लिमिट नहीं रहता ना तो ये इसका आंसर हो जाता, ठीक है। और लिमिट दिया गया है जीरो से पाई बटा यहाँ पे दो दिया गया है, ठीक है। तो जब जीरो से पाई बटा दो यहाँ पे दिया गया है तो ऊपर वाले मान थीटा के स्थान पर रखिएगा, फिर नीचे वाला मान थीटा के स्थान पर रखिएगा। देखिए तो ये हो जाएगा साइन के पावर है और फोर और थीटा के स्थान पे ऊपर वाले मान, तो पाई बटा ये कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, और ये जो चार है ना, तो चार को एक भागा चार को आप सीधा क्या कीजिएगा, बाहर कर लीजिएगा, ठीक है। ये चार है भाग में तो इसको बाहर कर लीजिए, तो बचेगा यही ना साइन के पावर फोर थीटा। तो ऊपर वाले मान यहाँ पे जो भी रहता है, एक्स रहे वाई रहे, यहाँ पे कुछ भी रहे, थीटा के स्थान यहाँ पे कुछ भी रहे, ऊपर वाला मान यहाँ पे पहले रखा जाता है। तो थीटा के स्थान पे हम ऊपर वाला मान पाई बटा दो यहाँ पे रख लिए, ठीक है। और फिर यहाँ पे दिया जाता है माइनस का चिन्ह, फिर अब नीचे वाला लिमिट का मान इसमें रखा जाता है, ठीक है। तो ये कितना है, साइन के पावर फोर और थीटा के स्थान पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे जीरो है तो ये जीरो रख लीजिए, ठीक है। अब इसे कीजिए बंद, ठीक है। तो देखिए साइन जीरो का मान कितना होता है, जीरो होता है, तो ये सब क्या हो जाएगा, ये सब जीरो हो गया। पाई का मान 180 डिग्री होता है और नीचे यहाँ पे दो है, दो से भाग दीजिएगा तो नब्बे हो जाएगा और साइन नब्बे का मान कितना होता है, एक होता है, ठीक है। तो ये सब का मान कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। एक भागा यहाँ पे एक भागा चार, ये सब का तो मान एक हो गया, ये तो जीरो हो गया, तो यहाँ पे एक भागा चार में एक से गुना कीजिएगा तो एक बटा चार ही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। यानी अब देख लीजिएगा ऑप्शन कहाँ पे दिया गया है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। बिल्कुल आपको बुझा गया ना। यानी देखिए इस देखिएगा क्वेश्चन में किसी ना किसी एक फलन का अवकलन आपको दिया रहेगा, ठीक है। इसको आप टी भी मानकर बना सकते हैं, ये सबको जो भी मानिएगा dt मान के भी बना सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट आप बनाना चाहते हैं तो ये इसमें जो जिसका अवकलन कर रहे हैं, जो आ रहा है इसको नहीं, जिसका कर रहे हैं इसके पावर में एगो जोड़ दीजिएगा, उसी से नीचे भाग दे दीजिएगा। एगो जोड़िएगा तो तीन में एगो जोड़िएगा तो चार गो हो जाएगा, तो ये चार हो गया। और चार से भी नीचे यहाँ पे दे दीजिएगा भाग, तो यहाँ पे चार से हम लोग दे दिए भाग। यहाँ पे अगर लिमिट नहीं रहता, ये जीरो से पाई बटा दो है ना, नहीं रहता तो यहाँ पे एगो सी या के एगो कोई कांस्टेंट जोड़ देते, आंसर इसका हो जाता। लेकिन लिमिट दिया गया है तो कोई दिक्कत नहीं है, लिमिट रख लीजिए। ऊपर वाला मान एक्स का स्थान पर ये थीटा है तो थीटा के स्थान पर रखिएगा, अगर एक्स रहता तो एक्स के स्थान पर आप रखते, फिर यहाँ पे माइनस नीचे वाला। बिल्कुल ये बात आपको बुझा गया होगा, ये ट्रिक आपको बुझा गया होगा, ठीक है। ये अभी ये ट्रिक किस तरह काम कर रहा है, ठीक है, और बिल्कुल आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। बोलिए इस टाइप का और क्वेश्चंस कराए कि आप, आप खुद कर लीजिएगा, बना लीजिएगा, ठीक है। इस टाइप का एक क्वेश्चन जरूर आपके बोर्ड एग्जाम में इस साल पूछा जाएगा। देखिए अब बोलिए इस क्वेश्चन का आंसर आप नहीं बना लीजिएगा, जीरो से और पाई बटा फोर है, यहाँ पे ten theta into sec square theta d theta, इसका अवकलन यहाँ पे दिया गया है मेरे भाई, ठीक है। तो अब इसको मान के इस तरह भी बना सकते हैं, इसको टी मान लीजिए, ये सबको यहाँ पे dt मान लीजिए, इस तरह भी आप मान के बना सकते हैं, ठीक है। और नहीं तो डायरेक्ट आप किस तरह बनाइएगा, बस केवल ये चेक कीजिएगा इसका अवकलन यहाँ पे एक फलन का अवकलन दिया गया है ना, तो बस इसका दिया गया है ना, तो अब ये टेन को उठा के यहाँ पे रख लीजिए, ये टेन थीटा है तो टेन थीटा उठा के रख लीजिए। इस यहाँ पे कुछ नहीं है तो एक छुपा हुआ है ना, तो इसमें एगो जोड़ दीजिए तो ये दो हो जाएगा। और इसी दो से वहाँ यहाँ पे ऊपर जो लिखे हैं यहाँ पे उससे भी नीचे ही, यानी ऊपर दो लिखे हैं तो दो से ही यहाँ पे नीचे भाग दे दीजिएगा। और इसका लिमिट देखिए मेरे भाई, अगर लिमिट नहीं रहता तो ये आंसर हो जाता, लिमिट दिया गया तो जीरो से फाइव बटा आप फोर यहाँ पे रख लीजिए, ठीक है। ऊपर वाला लिमिट पहले थीटा के स्थान पे, फिर नीचे वाला लिमिट थीटा के स्थान पे रखिएगा। ये जो दो है ना, यानी सब के नीचे दो है, तो इसको हम बाहर कर लेते हैं, इसे एक भागा दो इस तरह कर लेते हैं, ठीक है। फिर भाग देंगे तो वही हो जाएगा, तो ये दो बाहर आ गया। देखिए टेन स्क्वायर ऊपर वाले मान थीटा के स्थान पे, तो पाई बटा क्या हो जाएगा फोर माइनस, फिर ये नीचे वाला मान थीटा के स्थान पे, तो टेन स्क्वायर जीरो हो जाएगा, ठीक है। और बिल्कुल ये बात आपको बुझा रहा है, ठीक है। ये दो जो है ना हम पहले ही यहाँ पे बाहर निकाल लिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए टेन जीरो का मान कितना होता है, जीरो होता है, तो ये जीरो हो जाएगा। पाई का मान 180 डिग्री होता है, चार से भाग दीजिएगा तो ये 45 डिग्री हो जाएगा। क्या होगा, ये 45 डिग्री हो जाएगा। टेन पैंतालीस का मान कितना होता है, एक होता है, तो एक भागा दो, ये इसका मान कितना होगा, इसका मान एक हो गया, ये सब तो जीरो हो गया था, यानी एक बटा दो, यही इसका आंसर हो जाएगा। बिल्कुल ये बात आपको बुझा गया होगा, ठीक है। यानी एक बटा दो यानी सी इसका आंसर हो जाएगा। बिल्कुल ये बात बुझा गया होगा, यानी ये क्वेश्चन आपको बुझा गया होगा, ठीक है, किस तरह बन रहा है, ठीक है। अगर यहीं पे मान लीजिए मान लीजिए कि यही क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, मिटका दे, बिल्कुल आपको बुझा गया है ना। चलिए जीरो से पाई बटा फोर इसका लिमिट रहे, ठीक है, और यहाँ पर भी टेन स्क्वायर थीटा रहे, इसका आंसर कितना होगा बताइए। इसमें एक जोड़ दीजिएगा तो दो में एक जोड़िएगा तो तीन गो हो जाएगा, और यहाँ पे थीटा उसी से नीचे भाग दे दीजिएगा, ठीक है। और इसका लिमिट जीरो से पाई बटा फोर है तो पाई बटा फोर रख लीजिए, कर लीजिएगा, ठीक है। ये थीटा के स्थान पे ऊपर वाला मान रखिएगा, ये तीन को बाहर कर लीजिएगा, यानी वन भागा तीन ये बाहर हो जाएगा। थीटा के स्थान पे ऊपर वाला मान रखिएगा, फिर और नीचे वाला मान रखिएगा, आपको आंसर और निकल के चल आएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर जरूर इस वीडियो कमेंट में आप अब बताइएगा यहाँ पे कि ए होगा कि बी होगा कि सी होगा कि डी होगा, शायद ए ही होगा। <laughs> चलिए बिल्कुल आपको बुझा गया होगा, ठीक है। फिर भी आपको बनाना है बताकर इस वीडियो कमेंट में, यानी आपको बनाकर इस वीडियो कमेंट में बतलाइएगा इसका आंसर और कितना होगा, मिटका दे। चलिए अब ये क्वेश्चन आपको बुझा गया ना कि क्वेश्चंस को देखकर उसका आंसर जो रहेगा किस तरह बताना है, और बिल्कुल बनाना नहीं पड़ेगा। अब टी सी कुछ भी मत मानिए, क्वेश्चंस को देखिए, अगर दिया रहेगा अवकलन, ठीक है, उसका सूत्र दिया रहेगा, उसके पावर में एगो जोड़ दीजिएगा, उसी से भाग दे दीजिएगा, बस आंसर निकल के आ गया। सी के कोई भी एक कांस्टेंट जोड़ दीजिएगा, देखिएगा ऑप्शन में कहाँ पे है, बस आंख मूंद के आंसर। और नहीं तो लिमिट दिया गया तो लिमिट का मान रख के अब बना लीजिएगा, ठीक है। यानी देखिए लिमिट वाला भी मान रख के पूछ लिया जाएगा, नहीं तो डायरेक्ट भी अब बनाने के लिए पूछा जाएगा, ठीक है। अब बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। चलिए यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चंस बहुत ही बेहतरीन है इस साल के लिए, यानी जीरो से पाई बटा यहाँ पे दूर है, ये पांच नंबर में एक क्वेश्चन इस टाइप का जरूर पूछा जाएगा। लेकिन कहिएगा ये तो objective questions में आप बता रहे हैं, ठीक है। तो देखिए मेरे भाई objective questions में भी ये कई बार पूछा गया है इस टाइप का क्वेश्चन, ठीक है। इस साल आपके पांच नंबर में आने का क्वेश्चन ये और बहुत ही संभावना अब बन रहा है, ठीक है। देखिए इसका आंसर आपको बताना है क्या होगा। देखिए इससे पहले एक आपको प्रॉपर्टी आपको बताना चाहते हैं। देखिए अगर कोई भी यहाँ पे ये integration का चिन्ह रहे, यहाँ पे एफ एक्स कोई फलन रहे, ठीक है, और यही फलन नीचे भी सेम रहे, ठीक है, यहाँ पे एफ एक्स है तो यहाँ पर भी एफ एक्स रहेगा, ठीक है, और ये जो लिमिट रहेगा ना जीरो से ए इसका लिमिट रहे, ठीक है, जीरो से ए इसका लिमिट रहेगा, ऊपर वाला जो फलन रहेगा नीचे भी और वही सेम फलन रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये जो फलन रहेगा ये भी फलन सेम रहेगा, ठीक है। और रहने के बाद ये ऊपर वाला ये ये जो लिमिट है ना, ऊपर वाला लिमिट यहाँ पे रहेगा, और ऊपर वाले लिमिट में से इस फंक्शन के यहाँ पे जो कोण रहेगा ना, इस कोण को यहाँ पे हम लोग घटा लेते हैं, ठीक है। अगर इस अगर इस टाइप का क्वेश्चन अगर आपको मिले ना तो इस टाइप का क्वेश्चन का आंसर हमेशा आप पाई बटा फोर होता है, ठीक है। अगर इस प्रॉपर्टी का यानी इस टाइप का क्वेश्चन अगर मिल जाए कि ऊपर वाला भी नीचे वाला भी सेम रहे और यहाँ जो फलन रहेगा वो एकदम सेम वही फलन रहे ऊपर वाले में से, और इस फलन के यहाँ पे कोण को घटा लिया जाएगा, अगर इस टाइप का क्वेश्चन अगर आपको मिल जाए ना तो इस टाइप का क्वेश्चन का आंसर हमेशा पाई बटा फोर होता है, ठीक है। जैसे कि देखिए हम इस क्वेश्चन यानी इस क्वेश्चन को जीरो से पाई बटा यहाँ पे दो है, ठीक है, हम इस इस क्वेश्चन को इस तरह हम तोड़ सकते हैं वन प्लस, जैसे कि देखिए टेन का आप सूत्र जानते हैं ना, टेन थीटा बराबर क्या होता है, साइन थीटा बटा कॉस थीटा। इसी सूत्र पर यहाँ पे ये इसे हम तोड़ लेते हैं, जैसे कि देखिए यानी साइन थ्री एक्स अब भागा यहाँ पे हो जाएगा कॉस थ्री एक्स, इस तरह हम तोड़ सकते हैं कि नहीं, कहिएगा कि हाँ और तोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जीरो से फाइव बटा ये दो हो जाएगा, ऊपर dx है तो dx रहने दीजिए। यहाँ पे देखिए यहाँ पे कुछ हो नहीं है तो एक छुपा हुआ है ना, तो एक आ कॉस कॉस क्यू एक्स का एलसीएम लीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा, कॉस क्यू एक्स ही हो जाएगा। क्या कीजिएगा तो ये क्या हो जाएगा, कॉस क्यू एक्स प्लस का चिन्ह है तो प्लस ये कॉस क्यू एक्स ये ये कट जाएगा, तो बचा एक, एक में साइन क्यू एक्स से गुना कीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा, साइन क्यू एक्स हो जाएगा, यही ना होगा। देखिए ये नीचे वाला सबसे ऊपर चल जाएगा, ठीक है, तो ये इस तरह हो जाएगा ना, जीरो से फाइव बटा दो ये ऊपर चल गया तो ये हो जाएगा कॉस क्यू एक्स, और नीचे क्या बचा cos Q x plus sine Q x, और ये डी एक्स है ना तो यहाँ पे इस डी एक्स को आ, कर लीजिए, ठीक है। तो देखिए अभी हम आपको क्या प्रॉपर्टी बताए हैं कि ऊपर वाला नीचे वाला सेम होना चाहिए। देखिए ऊपर वाला नीचे वाला यहाँ पे सेम है ना, और सेम होने के बाद यहाँ पे देखिए ये फलन भी सेम रहेगा, ये फलन भी जो रहेगा सेम रहेगा, और यहाँ ऊपर वाले लिमिट में से इस फलन के कोण को घटा लिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कोण को नहीं घटाया गया है, जैसे कि देखिए अभी आपको बुझाएगा, जैसे कि मान लीजिए कि कॉस ये जो फलन है ना ये सेम रहेगा, तो ये फलन को आप सेम यहाँ पे रखिए, जैसे कि यहाँ पे आपको बता रहे हैं, बुझा रहा है ना, यहाँ पे कॉस क्यू, यहाँ पे ये फलन जो है ना ये फलन उसी तरह हो गया, ठीक है, रह गया, और ऊपर वाले में से ना घटाए हैं तो ये ऊपर वाला जो पाई बटा दो है ना, तो पाई बटा दो में से इस फलन के देखिएगा इस फलन के कोण को ना यहाँ पे घटाए हैं तो इस कोण को घटा लीजिए, ये जो फलन है ना इस फलन के कोण को यहाँ पे घटाइएगा तो कॉस क्यू, ये पाई का मान 180 होता है, यानी कॉस 90 माइनस थीटा बराबर क्या होता है, साइन थीटा होता है कि नहीं, तो यहाँ पे ये साइन थीटा हो जाएगा, क्यू है तो क्यू हो जाएगा, तो ये साइन थीटा, थीटा के स्थान पे एक्स है तो ये साइन एक्स हो जाएगा, ठीक है। और बिल्कुल ये बात आपको बुझा गया होगा, ठीक है। तो अगर इस टाइप का क्वेश्चंस मिल जाएगा तो इस टाइप के क्वेश्चंस का आंसर हमेशा पाई बटा फोर होता है, ठीक है। यहाँ पे रूट में भी हो सकता है, कोनो दिक्कत नहीं है, टेन रहे टेन रहे कॉट रहे, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, कोनो दिक्कत नहीं है। इस ये प्रॉपर्टी पे जो भी लागू हो जाएगा, ऊपर वाला नीचे वाला सेम रहेगा और साइन यानी नब्बे पे टूटा रहेगा। यहाँ पे जैसे कि देखिए कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर साइन थीटा होता है, ठीक है। तो इसके उल्टा यहाँ पे नब्बे पे टूटा रहेगा, अगर यहाँ पे रहेगा वो भी मान, ये वाला ये मान सेम रहे, इसके उल्टा यहाँ पे रहे रहे तो इस टाइप के क्वेश्चन का आंसर हमेशा पाई बटा फोर होता है। बिल्कुल बुझा गया होगा, ठीक है। बोलिए, चलिए इससे हम मिटकाते हैं और बेहतरीन बेहतरीन आपको ट्रिक सिखलाते हैं, ठीक है। यानी इस टाइप को प्रॉपर से यानी एकदम बेहतरीन तरीका से पांच नंबर का पूछा जाएगा तो किस तरह बनाइएगा और बेहतरीन तरीका आपको बतला दिया, ठीक है। यानी पांच, यानी इस टाइप का जितना पूछा जाता है ना, एक बार पांच नंबर वाले, यानी इस वीडियो का प्लेलिस्ट चेक कीजिएगा, नहीं तो यूट्यूब पे लिखेगा पांच मार्क्स यानी पांच नंबर वीवीआई Subjective question Ranker study centre वो वीडियो आ जाएगा, देख लीजिएगा। इसका इस टाइप के क्वेश्चन जो अभी आपको बताए हैं ना, इस टाइप के क्वेश्चन को बेहतरीन तरीका से बतला दिया है। इस टाइप के जितना भी पूछा जाता है सभी को बनाने के लिए बेहतरीन तरीका आपको बतला दिया है, ठीक है। वे वीडियो नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। चलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे रहे टू एक्स प्लस पाँच, नीचे रहे x square plus five x plus nine और यहाँ पे डी एक्स रहे। इसका integration आपको और बताना है। देखिए यहाँ पे देखिए नीचे वाला का अगर देखिए ये समाकलन के क्वेश्चन है, लेकिन देखिएगा अवकलन, नीचे वाला का अवकलन अगर आपको ऊपर मिल जाए तो इस टाइप के क्वेश्चंस का आंसर हमेशा लॉग यहाँ पे लीजिएगा, हमेशा लॉग लीजिएगा। और लेने के बाद जिसका कर रहे हैं, जो आया है उसको नहीं, जिसका कर रहे हैं रहे वे मान इसमें भर दीजिएगा, एगो सी एगो के कांस्टेंट जोड़ दीजिएगा, इसका आंसर निकल जाएगा। जैसे कि देखिए इसका अवकलन यहाँ पे ऊपर है कि नहीं, बिल्कुल है। जैसे कि देखिए इसका अवकलन करके आप देख लीजिए d x square five x plus nine बटा डी एक्स। तो ये सूत्र आप जानते हैं ना कि एक अगर डी एक्स के पावर एन भागा डी एक्स रहे तो ये सूत्र क्या होता है, पावर नीचे उतर के चल लेता है, उसी पावर में से एक कम कर लेते हैं, ठीक है। ये सब सूत्र को याद करने के लिए बेहतरीन बेहतरीन ट्रिक आप सबको सिखला दिए हैं, ठीक है। नहीं देखे हैं वो सब वीडियो तो जरूर आप देख लीजिएगा, मारिएगा सर्च अवकलन या समाकलन कुछ भी मार सकते हैं, ठीक है। अवकलन का सूत्र चाहे तो अवकलन लिखिए, समाकलन का सूत्र चाहे तो समाकलन यूट्यूब पे लिखिए, यानी सूत्र को कैसे याद करें ट्रिक वीडियो आ जाएगा, देख लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए अगर इस सब को तोड़ना चाहते हैं, जैसे कि देखिए डी एक्स हो जाएगा प्लस डी और फाइव एक्स भागा डी एक्स हो जाएगा और डी नाइन बटा यहाँ पे डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये सूत्र इस सूत्र पर है ना यहाँ पे, तो एक पावर को कम कर दीजिए, इसमें से एक कम कर लीजिए तो ये टू एक्स हो जाएगा और प्लस ये कांस्टेंट फाइव है तो पाँच को बाहर कर लीजिए, डी एक्स डी एक्स मिल गया तो ये कट गया, यानी कटा नहीं, यानी इसका सूत्र क्या होता है, एक होता है, पांच में एक से गुना कीजिएगा तो ये पांच एक्स पांच हो जाएगा और प्लस ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट का अवकलन जीरो हो जाता है तो ये जीरो हो गया। तो यहाँ पे देखिए टू एक्स प्लस पाँच, यानी इसका अवकलन यहाँ पे ऊपर दिया गया है, ठीक है। इस टाइप का जब भी आपको क्वेश्चंस मिले कि नीचे वाला के अवकलन ऊपर दिया रहे या ऊपर वाला के अवकलन नीचे दिया रहेगा, ठीक है, तो लॉग हमेशा लीजिएगा और लेने के बाद नीचे वाला का ना अवकलन किया है तो ऊपर आया है तो इसको लॉग यहाँ पे लीजिएगा यहाँ पे इस तरह लॉग आप लीजिएगा, लॉग लेने के बाद ये नीचे वाला का ना किया है तो ऊपर वाला आया है, तो इसको x square plus five x और प्लस नाइन और एगो सी या के कोनो कांस्टेंट जोड़ दीजिए, यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। यानी इसका आंसर आप देख लीजिएगा कौन होगा, यानी ऑप्शन नंबर इसका ए ही होगा, ठीक है। और बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। चलिए इसे हम मिटकाते हैं और इसी टाइप का एक और क्वेश्चन आपको देते हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। आप बनाने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। इसका आंसर आपको आपसे बन रहा है कि नहीं, लेकिन बनाने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। तरीका तो बतलाइए दिए हैं, ठीक है। देखिए दूसरा का क्वेश्चन यहाँ पे कि integration टेन एक्स के पावर नौ प्लस यहाँ पे टेन के पावर एक्स यहाँ पे लॉग ई टेन है, ठीक है, और बराबर यानी बराबर नहीं बट्टा एक्स के पावर दस और प्लस दस के पावर एक्स डी एक्स का मान आपको बताना है। देखिए अभी हम आपको क्या बोले हैं, देखिएगा ऊपर वाला या नीचे वाला किसी ना किसी एक का अवकलन आपको दिया रहेगा। ये समाकलन के क्वेश्चन है। ये सांप जो इसलिए शुरू में आपको बतलाए हैं कि ये सांप जैसन चिन्ह है तो इसको कहिएगा समाकलन, ठीक है। समाकलन का क्वेश्चन रहेगा लेकिन अवकलन आपको खोजना है। तो देखिए इसका अवकलन क्या ऊपर है क्या, आप देख लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा। अगर रहेगा तो हमेशा आप लॉग लीजिएगा और लॉग लेने के बाद जिसका अवकलन दिया रहेगा इसको अगर ऊपर यहाँ पे दिया रहेगा तो इसको यहाँ पे रख लीजिएगा, ठीक है। अगर ऊपर वाला का दिया रहेगा तो लॉग के साथ में यहाँ पे रख लीजिएगा, एगो सी या एगो के कोई भी कांस्टेंट आप जोड़ दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हम ये इसका अवकलन करते हैं, जैसे कि देखिए x के पावर दस और प्लस दस के पावर एक्स का अवकलन करके हम देखते हैं क्या ऊपर वाला आ रहा है कि नहीं। तो देखिए x के पावर दस है ना, तो इसका सूत्र क्या होता है, ये ऊपर वाला पावर नीचे उतर के चलाता है, इसमें से एगो कम कर दिया जाता है, ठीक है। तो दस में से कम कीजिएगा एगो तो नौ हो जाएगा, यानी टेन एक्स के पावर नौ, फिर प्लस का चिन्ह है तो प्लस। ये सूत्र आप जानते हैं ना कि डी एक के पावर एक्स भागा डी एक्स का सूत्र क्या होता है, एक के power x into log a होता है, यही ना होता है। यहाँ पे ई ले लिया जाता है, लीजिए चाहे मत लीजिए कोनो दिक्कत नहीं है, यही इसका सूत्र होता है। तो यही सूत्र पर यही सूत्र पर ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो एक के पावर एक्स तो जैसे रहेगा एक के पावर एक्स तो दस के पावर एक्स इंटू लॉग ए, लॉग ए जो ए का मान यहाँ पे 10 है तो यहाँ पे इस तरह 10 रख लीजिए, ठीक है। तो अब मिलाइए तो इसका अवकलन हम लोग किए हैं तो ऊपर वाला यहाँ पे आया कि नहीं, 10 एक्स के पावर 9 प्लस 10 के पावर एक्स लॉग 10 आ गया ना। तो चलिए जब आ गया तो लॉग लीजिएगा और नीचे वाला मान को यहाँ पे एक्स के पावर 10 और प्लस 10 के पावर एक्स, एगो सी एगो के कोई भी कांस्टेंट आप जोड़ दीजिएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। बिल्कुल ये बात आपको बुझा गया होगा, यानी बात नहीं है क्वेश्चन आपको बुझा गया होगा, ठीक है। और बात भी आपको बुझा गया होगा, ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल बुझा गया ना। बोलिए क्वेश्चंस तो बहुत सारा है मेरे भाई इसमें अभी और कराए के छोड़ दें, यानी दूसरा का वीडियो में और बेहतरीन बेहतरीन आपको क्वेश्चंस लाएंगे और बेहतरीन बेहतरीन ट्रिक आपको सिखाएंगे, ठीक है। ये सब क्वेश्चंस बिल्कुल आपको बुझा गया होगा, ठीक है। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर से जरूर मेरे भाई आप सब सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेहतरीन बेहतरीन ट्रिक पहले आप सबको सिखा दिए हैं और बेहतरीन बेहतरीन ट्रिक आप सबको सिखाने वाले हैं, ठीक है। चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर आप सबसे अगले वीडियो में।